बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकूम इस्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब, उमीदे मुझे खेरियाश से होंगे आपो और सर्दी को इंजॉय कर रहे हैं आप इंजॉय भी करना है लेकिन अपना बहुत सारा खयाल भी रख रहे हैं गरम कबड़े पहने हैं को गरम चीज़ों भी खानी है और यह बता हैं सब पढ़ रहे हैं अपनी क्लासिस को अटेंड कर रहे हैं अच्छी बात है तो आज साइंस में पढ़हेंं हम उनित नमबर 5 तो तमाम स्टूरेंट्स अपनी बुक में उनित नम kanड़े कर लिए देकिए यूनिट नमबर 5 और इसका बुक पीज नमबर है 33 आज हम यूनिट नमबर 5 में पढ़ेंगे Heat and Light गर्मी और रोश्णी चलें स्टार्ट करते हैं सबने मेरे साथ रेडिंग करनी ही बहुत अच्छी तरह Fireworks, Produce, Heat and Light पहले आप बताईए Fireworks किसे कहते हैं पताएं सबको Fireworks कहते हैं आतिश बाजी को यह देखें यहां नजर आरी ना इस फिचर में आपको आतिश बाजी तो जब यह Fireworks होते हैं आतिश बाजी होती है तो क्या पैदा करती है यह Heat and Light इससे गर्मी भी होती है और रोश्नी भी होती है ओके स्ट्रेंट्स चलें पेशन कीजियो और बुक पेई नंबर 34 पर आजाएं आप लोग अप बुक पेई नंबर 34 Heat is very important for us The sun gives us heat It also gives us light Heat जो है वो हमारे लिए बहुत जरूरी है Heat तो सबको पता है ना क्या होती है Heat means गर्मी गर्मी हमारे लिए बहुत जरूरी होती है और सूरज हमें गर्मी देता है और गर्मी के साथ साथ वो हमें क्या देता है सूरज जब सूरज निकलता है और तेज भी होता है अच्छा देखें अस रेंड ये बल्ब है और बल्ब भी हमें गर्मी और रौष्णी देता है फार Öंसो गीव्व किस आउट लाइट एंड हीट ये फार रहने के fastिए सब को पते न क्या होती है आँखो कहते हैं आँख भी हमें रौष्णी और गर्मी देती है A candle gives out light and heat Candle भी हमें heat और light देती है अब page number 35 पढ़ेंगे Page number 35 Continue करते हैं हम अपना chapter We need heat to keep us warm in winter We need heat to keep us warm in winter किसकी जरुषत होती है अपने आपको सर्दियों में गरम लखने के लिए गर्मी की जरुषत होती है तो हम आग जलाते हैं गरम पड़े भी पहनते हैं इसके लिए Light helps us to see things we cannot see in the dark और रॉच्णी हमें मदद करती है चीजों को देखने के लिए रौश्णी होती है तो हम चीजों को बासानी देख सकते हैं और जो अंधेरा होता है उसमें हम चीजों को नहीं देख पाते हैं We need heat to cook our food हमें अपना खाना बनाने के लिए भी गर्श की जरुत होती है heat की जरुत होती है तो हमें तो heat और light की बहुत जरुत होती है तो अब हम आगे chapter अपना continue करेंगे book page number 36 open कीजए book page number 36 sunlight is made up of seven colors we can see the seven colors of light in a rainbow सुरज की रौश्णी साथ रंगों से मिलकर बनती है हम रौश्णी के साथ रंग कहा देख सकते हैं रैंबो के अंदर एक साथ देख सकते हैं तो उस रैंबो को कभी आपने देखा है आपको seven colors होते हैं और कौन कौन से colors होते हैं चले रीट करें red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet देखें ये seven colors है ना इन seven colors से मिलकर ही रैंबो बनता है light can pass through air, water and glass light can pass through air, water and glass light जो है वो इन से pass हो सकती है देखें इन चीजों से air से भी pass हो जाती है light, water से भी और glass से भी light cannot pass through wood, cardboard and rubber light जो है वो इन चीजों से पास नहीं होती बहुत सारी ऐसे चीज़ें इन से पास नहीं भी होती है लेकिन यहां मारे पास example में दो तीम चीज़ें हैं जिसमें wood है, लकड़ी है, cardboard है और rubber है इन चीजों से light पास नहीं होती तो students, यह आज हमारा chapter यहां पर end हो रहा है आपने अपने घर में इसकी बहुत अच्छी से reading करनी है और उसको understand भी करना है अच्छी तहां से क्योंकि आपको पते हैं, MCQs होते हैं हमारे तो वो chapter में से ही होते हैं तो chapter को तो बहुत अच्छी तहां से read करके उसको understand करेंगे आप उसके बाद मैं इस book की इसी chapter की exercise करवाओंगी तो तमाम students अपनी अपनी pencil hold कीजिए और book page number 37 पर आजएं